किसान भाईयों आज के हमारे दूसरे विजीटर हैं स्री ध्रमवीर सिंग जी जो मेरे यहां से करीब 10-12 किलोमेटर दूर एक गाउं है चल्दैना नागल के पास महां से आए हैं और ये रिटार्ड हैं सेंट्रल गौर्मेंट के सेंट्रल गौर्मेंट के एक मिनिस्ट्री से तो इनको कैसा लगा फार्म क्या देखा काफी डिसकेशन हुया हमारा जीवामरत पर सुभास पालेगर जी की टेकनोलोजी पर और सब चीजों पर आईये सुनते इनके विचार बताइए यह आपने बहुत अच्छा फार्म डवलप किया हुआ है और यह आई आपका भी फार्म है ना इसका गुआ वगा हमने हमने लगा रखता है साथ एकड में और दूसरे वाला जो हमारा फार्म है उसमें तो पुरा नाम एंगो का है टुंटीट्व यह सोल्ड है तो आपका परपज क्या था उद्देश से क्या था आजाने का आपस में नोलीज श अब्द यूज किया है नोलिज सेरिंग मैं बार बार कहता हूं कि दुख बांटने से घड़ता है और ग्यान बांटने से बढ़ता है तो सकता है एक चीज आपको सीखने को मिले और एक दूसरे को सीखने के मिले तो अपनी नोलीज हमेशा सेर किये और मेरा यह यह किसान भाईयों नमस्कार आज बहुत ही अच्छा दिन है 3 जून 2019 और आज हमारे तीसरे विजिटर है मनमीत सिंग शून भीवानी से हैं और देखें कितनी दूर से चलकर आए हैं मुझे अभी एक कपचाय भी निमें को अपर करता है तो अच्छा लगा तो मैं इसे मिलते हैं क्या काम करते हैं और यहां पर आकर इनको कैसा लगा और इनका इनका लेसे पूरा हुआ इन दौर मध्यप्रदेश से हूँ और विवानी मैं एक पार्ट शाल आटेंड करने आया था तो बागे से यह आने का मुका मिला डॉक्साब से मुलाकात हुई है मैं भी फार्मिंग के साथ में कुछले पांच साल से जुड़ा हुआ हूँ अमरूत का मेरे भी बाग है छोटा बाग है साथ में निम्बू का भी है उसी के सिलसे में आगे चर्चा करने और बाटी चीज़े समझने के लिए हुआ चलिए यह थे हमारे मनमीत सिंग जी और इसी झाल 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 झाल